लोयल SMP, इंडिया का one of the popular server और finally इस server के अंदर currency introduce हो चुकिए मतलब हम literally लोगों से पैसो में transaction कर सकते हैं अब अगर तुम्हें पता ना हो तो मैं लोयल SMP के हर एक season में business करने के लिए जाना जाता हूँ जैसे कि मैंने season 1 के अंदर portion का business किया था and season 2 में armor का तो season 3 में मैं यह opportunity कैसे miss कर सकता था तो मैंने decide कि मैं बनाऊँगा लोयल SMP का पहला vending machine shop जहाँ पर तुम कुछ भी खरी सकते हो और यह देखने में काफी ज़ादा crazy होने वाला है लेकिन अगर तुम यह सोच रहे हो कि मैं इस season एक अच्छा businessman बनके रहने वाला हूँ यहाँ पर build कर सकें अब यहाँ पर vending machine को बनाने के लिए मुझे बहुत जादा time जा रहा था क्योंकि इसका raw material ही बहुत जादा था और इसके अंदर जो समान use होंगे जो लोग खरी देंगे उसके लिए भी मुझे बहुत time invest करना पड़ता इसलिए मैंने सोचा कि मैं अपने इस vending machine के business के अंदर यह और बंदा add करूंगा ताकि मेरा यह काम है वो आसान हो सके और मैं उस बंदे को पैसे दे के grinding करवा लूँ और सारा समान का भी जुगाड कर लूँ तो इस काम के लिए DX stream में एक best player है क्योंकि इससे मैंने pass में कई सारे deals किये हैं तो मैंने DX को message कर दिया मेरे base पे आने के लिए ताकि हम यह deal complete कर सके यो यो DX इधर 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 आजाओ इधर आजाओ इधर आजाओ इधर असान भाई अड़े इधर पहार के उस पार रुकार आज़ा है और क्या भाई और नोटिस क्या बॉर्डर है व्ल्ड बॉर्डर इधर की तरफ इस यह मेरा secret base है यहां पहले member तुम हो जुसे मैं बुल कर रहा हूँ, so DX basically बात कुछ ऐसी है कि यार मैं loyal smp में तुम्हें पता मैं business करता हूँ, right? आहा, yes. So, तो मेरा plan है कि loyal smp में कुछ यूनो बड़ा किया जाए इस बार, कुछ crazy, क्यूंकि हर बार मैं business करता हूँ और लोग बहुत casually लेते हैं, right? ओ, अच्छा. Yes, तो इस बार मेरा plan है DX कि मैं बनाने वाला हूँ एक vending machine, और यह जो vending machine होगी na DX, यह बहुत ज्यादा मतलब ऐसा unlimited source of everything होगी, तो इसके अंदर मुझे थोड़े golden, gold चाहिए यह नो, खाने की चीज़े, carrot, golden apple, potions and all, तो बहुत सारे raw material चाहिए होगी. Yes, तो vending machine तो मैं बना लूँगा, मतलब सारी चीज़े मैं बना लूँगा, बस raw material का थोड़ा मेरा सीर है, अब देखो या DX, क्योंकि यह business है, तो यहाँ पर मैं इसको business की तरह करने आया हूँ, तो basically इसको बनाने के लिए जो raw material चाहिए है, उसमें जित्ता भी समान चाहिएगा, उसके लिए मैं तुम्हें तूँगा 10,000 rupees, literally 10,000 and yes, 10,000 rupees के साथ साथ मैं तूँगा royalty for every product, जो मैं sale करूँगा, इसके profit का 20% तूँगो royalty दूँगा, जब तक चलेगा यह loyal SMP गे अंदर, य Yes, so basically yes, तो basically मैं partnership करना चाहता हूँ क्योंकि बस इसमें मेरा फाइदा ही क्यों हो क्यों, सबका फाइदा हो तो जादा अच्छा रहेगा, एक चीज, एक चीज, तो मैं मेरे को तेरे को क्या-क्या चीज़े देनी है, मेरे को तेरे को सारे-के-सारे resources देनी है, raw material, yeah raw materials, yeah raw materials, just sell अच्छे रहा हो ना DX, वो जो products तुम दोगे, उसका sale होने के बाद 20% तुमारा वैसा है, अच्छे products के बाद 20% मेरा है, अगर तुमने किसी चीज की farm बना ली, right, तो अब तुमारे पास unlimited money हो जाएगा, अभीकश उसको लिए तुम कौर कुछ करना नहीं है, farm से सारा समाल ल तो समान प्रोवाइड तो मैं ही कर रहा हो ना तुम पता है कि पास्ट, यूनो मैं कैसा रह चुका हो, always grinding and getting the best gear, I think, I think to be honest करता है इस सब चीजहों मैं बात रहीं, gear की तो gear मैं तो तो ते लेको को परच्छानी नहीं आने वाले है, ठीक है? यह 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 लेकिन 20% is okay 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 what you what you ask 50% ब्रो 50% नहीं 50% बहुत जाद हो जाए okay dx तो let's close this deal at 30 because अगर तुम्हाँ पता हो नहीं तो कि vending machine एक potable vending machine पर भी मैं काम कर रहा हूं dx and वो server के किसी भी जगा जाएगा तो वहाँ पर पूरा machine को setup कराना उसका पूरा खर्चा वो सब मेरे को करना है बिल्ड का खर्चा तो उस हिसाब से थोड़ा तो क्योंकि sale of point of view वहाँ जादा होगा sale जादा वहाँ पर होंगे ना कि vending machine में तो इसलिए मैं तो मैं बोल रहा हूं 30 percent is it good like it's good basically products के लिए 30 परसेंट चल ओके डील डन 30 परसेंट पार्टर्शिप लेट्स को लेट्स को ब्रो लेट्स को ओके dx तो फिर बनने के बाद मिलते मुझे सारा raw material दे दे देना आपको पर सारे डीटेल बेज़ दूगा एकदम चल मैं उन सब चीजों में grinding चालू करता हूं टान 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 थैंक यू थैंक यू बर्माच गाइस वीडियो बागे पढ़ने से वहले मैं तुमको बता तो कि मैं लॉयल संप के अंदर बैंबू प्लांट कर रहा हूं ऐसा इसलिए थे मैंने चालेंज लिए मुझे जितने भी लोग सब्सक्राइब करेंगे मैं उनके नाम का बेंबू LOYAल एसप्यम करूंगा तो चल्लकाइज है पाइसिप Alberts करने के लिए तुम्हें कुछ नहीं करना था है कि मैंने सुप्सक्राइब कर दिया और मैं तुम्हारे नाम का प थोड़ा complicated red wolf है सारे यहां पर जितने भी ships है वो red में converted है यहां पर पूरा चल्ज जो है यह भर चुका है तो आमें तुम दिखाता हूँ कितने सारे हुए भी तुम देख सकते हो यहां पर सारे में भाई red bull भर चुका है और जितने हमें चीए उतने हमारे पास सब भी आ चुक यो guys finally हमारा vending machine complete हो चुका है यह तो मेरे screen पे भी नियारा कितना जादा बड़ा है और yes guys इसे बनाने में बहुत जादा टाइम चला गया बट yes finally अभी यह बनके तयार हो चुका है और यह I guess इतना जादा बड़ा है रहा मैं क्या ही बताओ okay so यह है इसका front view और देको इसकी detailing कितनी जादा अच्छी लग रही है और इसके अंदर यह सारी चीज है design and everything तुम्हें कैसा लगा मुझे comment करके बताना और rating देना कि out of 10 तुम्हें यह कैसा लगा पट अभी के लिए सबसे बड़ा सवाल है कि क्या इस शॉप के अंदर मुझे रहना जरूरी है तो of course not क्योंकि एक vending machine तो जिसे भी समान चाहिए होगा वो जाएंगे वहां पर कुछ और वहां से जाके समान ले सकते अब यह कैसे काम करता है इसके अंदर सारी चीजे क्या है कैसे काम करेंगी वो सारी चीजे हम देखेंगे सारे loyal smp के members के साथ तो मैं इस सारी चीजे setup कर लेता हूँ और अभी तो रात बहुत जादा हो चुके तो इसके अंदर सारा setup करके मैं सो जाओंगा और कल हम loyal smp के सारे member के साथ इसका reaction देखने वाले है और guys मैं बता दो कि बस मैंने यही कुछ नहीं बनाया है आके बहुत सारी चीजन तो विडियो को इंट तक पूरा देखना तो चलो में तुम लोगों को मिलता हो दोस्तों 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 वेलकम बैक वापस यो आसान भाई क्या हाल है शीजन वाई बताता हूं बताता हूं बताता हूं सीजन 3 मैं finaly जैसा की त बिजनस लेके आचुका है एक मिनट ऑसांदी वाट वाट वॉट देट मी एक्स्प्लें इस टेज अभी फिलाल के लिए तो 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 मेरे पीछे देख सकते हो इतना बड़ा वेंडिंग मशीन यह एक प्रॉपर वर्रिकिंग मेंडिंग मशीन है जहां पर तुम कभी भ इंपर 24R7 आके पैसे देखे कुछ भी खरी सकते हो जो मतलब मिल सकता है सब मिल जागा तुम खाने से लेके आर्मर से लेके फोशन आपने जो सामने पिक्सल आर्ट पर रजिन आइटम के वहीं मिलें क्या सिरुप वह एक जस्ट यून इस इलस्ट्रेशन परपस बहुत सार देने के बार ठीक है और वो सर्प्राइज से लिटरली तुम लोग बहुत खुश होने वाले हो कि ऐसा तुमने आज तक माइनक्राफ्ट की स्ट्री में कभी नहीं देखा होगा ऐसा कुछ जो मैं दिखाने वाला हूँ कुछ है मैं बताऊंगा अभी पहले अपन वेंडिंग मशीन तरफ देखते आओ मेरे पिछे आओ आजाओ दोस्तों ज्यादा ज्यादा कुछ ज्यादा कुछ नहीं है यहां पर पैसे डालो समाल लो सिंपल मैंने ज्यादा कॉंप्लिकेटर नहीं किया अरे अरे लूटो मता चलो फ्री देता तुम लोग आज के लिए आज के लिए फ्री है चलो तो यह सिंपल वेंडिंग मशिन समाझ गया ना तुम लोगों कुछ कुछ यह आके ले ले ला ठीक है मेरी जरूरत नहीं आप तो आप जो चीज तुम लोगो दिखाने लाया हूँ अपन उसके तरफ चलते अभी नीचे चलते ठीक है और बिल्ड को तुम लोग रेट कर दो तुम है क्यों मैं बनाया हूँ उसको बनाने में तो टाइम तो लगा बट फाइनली वह बन चुका है तो सपोस करिए दोस्तों कि आप एक बहुती बयावान जंगल में गयो जहां आसपास कुछ भी नहीं रिसोर्स के नाम पर और आपको एक वार लड़ना है आपको अब मैं तुम लोगों प्रूफ करने वाला हूँ पोटेबल वेंडिंग मशीन काम कैसे करती है तो अब तुम लोग थोड़ा सांत हो जाए और जो दिखाने वाला हूँ उस पर यकीन करना ठीक है अब एक काम करो कोई भी एक बंदा सामने आजा उसको जादा चुल है देख अब वोल्ड डिसाइड करेगा कि वो लोकेशन कोन सा आउने वाला है जहां पर हम दिखाएंगे कि वहां पर क्या मेशीन आ रही है कि नहीं आ रही है तो वोल्ड तुम कितना भी पर्ल फेक सकतो किसी भी डियरेक्शन स्पॉन के चाहे वो द्यों हो एक हो कितना भी पर्ल ठ टैक करना डिस्कॉर्ट के एंदन उसके बाद तो मैजिक तुम्हें दिखाई दोगा ओके चलो गाईस एवरीबडी उधर इपन पर चलो वोल्ड ने रिसाइड के आई कि वो उसका पॉंट होने वाला है जहां पर वोल्ड को बैकप चाहिए राइट अगर वोल्ड को कोई भी चीज चाहिए तो वोल्ड ने मुझे बस DM करना है और यहां पर वो चीज आने वाली है तो बस तुम्हारा यही लोकेशन है तो अब जो हमारा पोटेबल वेचीन है वो कैलकुलेट करेगा और इसके नियर्स लोकेशन पर तो मैं मिल जाने वाला है सो यह वेट for some seconds ओ यह तेखो वह तुम्हारे सुरे नीड का समान इसके अंदर मिल जाएगा अबें लूट ओ मातलूफ़ ह। तो यह भी है इसको भी तो उट ओ तो इसके अंदर भी हैा उट इसके अंदर appeared जर चिंता मत करो, सब मैंने प्रॉपर अपनी टीम के साथ वक किया है, लेकिन अभी सबसे बड़ा सवाल है, येस, secret team, I can't reveal, ओके दोस्तों, अभी subscription को लेने के लिए कोन कोन इंट्रेस्टेट है, मैं, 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 मैं तो अभी इसको पूरा work करने के लिए टूंटी थाउजन की funding चीए, कि मैं race कर रहा हूं और वो complete हो भी जाएगी, 1000 रुपे देती है, हो जाएगा हो जाएगा हो सब्सक्रिप्षन कूछी दिन में start हो जाएगा, जैसे मैं सारी build complete कर लो मेरे team इस पर दिन रात work कर रही है तो अपना-पना account guide कर लेना यह team कौन से है जो पता ही नहीं हमको जोस्तो जब तुमारे पास पैसा हो तो तुम्हें लोग मिल जाते हैं उसकी चिंता तुम मत करो ओके गाईस तुम लोगों ने interest दिखा इस पर अभी मैं चलता हूँ सारे कुछ ready करता हूँ ताकि तुम लोग इसको use कर सको बाई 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 गाईस बाई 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 जाई बाई और उन्होंने अपना Minecraft account मेरे Discord से connect कर दिया and as a result जब भी वो मुझे Discord के DM में tag करेंगे मैं उनके nearest location पे vending machine पहुचा दूँगा and as a result मेरे पास loyal SMP के सारे member के live location का access है and मैं इसका जैसे चाहूँ वैसे use कर सकता हूँ